नमस्कार मैं हूँ अंजली आदव आप देख रहे हैं एक नियूस 24 उत्तरपर्देश के वारा नसी में मुख्य मंत्री नितीज कुमार की होने वाली रैली को स्थगित कर दिया गया SMS को लेकर बिहार के मंत्री और उत्तरपर्देश जेदियू प्रभारी स्रवन कुमार ने कहा कि जिस कॉलेज में हमारी रैली होने वाली थी वहाँ के प्रसाथसन ने हमें मना कर दिया उन्होंने कहा कि अगर हम आपको रैली की अनुमती देंगे तो हमारी मानेताओं को रद कर दिया जाएगा श्रवन कुमार ने क्या कुछ कहा आए जानते हैं इस वीडियो में वहाँ पर मैदान नहीं मिल पाया और मैदान इंटर कॉलेज की थी रहनिया इंटर कॉलेज तो उन्होंने कहा कि हमारे पर बहुत दवाब है हमारी दिद्ध्याले की मानता रद करने की बात गई जा रहा है यह धमकाया जा रहा है इसलिए हम किसी परस्तिती में आपको ड़ा ही बेसा है तो मीटिंग जो है रैली जो है सवीड पूजाएंगा और रैली फिलियो वहाँ पर हवारी जित्रे पार्टी के लोग है वो सब गाउगा में काम कर रहे हैं लोगों को बता रहे हैं यहां की सरकार नहीं चाहते हैं कि यह पूल बात खोली जाएगी पूल खोला जाएगा देश के प्रधार मंद्री अगर देश में अगर एक एम्टी असर्त का सबसे जादा है उत्यों करने वारा है उसका नाम नजन नबोती है उनकी चत्र से ही इसके सुरुआत करता चाहते थे लेकिन जगह नहीं बिला तो जनता से पूछा जा रहा है कि नितिस कुमार जी को आना चाहिए कि नितिस कुमार जाएगे और सभा होगी खेत में भी होगी लेकिन सभा अब खेत में किशानों के खेत में भी रहा है कि नितिस कुमार जी को आना चाहिए कि में आना चाहिए यदिस के लिए इजाचत पिलेगा तो सभा होगी और सरकार अगर कि मैदार में नहीं करने देगी तो हम लोग कितनों भी करें चाह ऐसी भी ख़बर आ रही थी सर कि वहाँ यानि धंकी जब दिया जा रहा है तो कोई भी सुशन चलाने वाला अधिके से दे सकता है अब पास दिन तक वो कहते रहे कि हम दे देंगे देंगे लेकिन वो नहीं दे सक अब तो दूसरी भी धंकी उनको पढ़ने वाला होगा कि आप आप कहिए कि हमारे पास कोई आए ही नहीं है हमसे कोई मांगा ही नहीं है तो हमने दो-दो बैठके लिए है वहां बनारस में एक तो अस्थानिये जो जिला है बनारस जिला उसके अलावे आसपास के जिले पे बैठक दिये हैं दूसरी बैठक राजिके पदाधिकारी उक्राम लें दिया है बाचाता है सब चीजिए अखवार में चपी है और बाची जो प्रेस अजिया के लोगों से भी बाची चीजिए नहीं है तो क्या सत्त का सहारा लेकर कि हम लोग बिहार से उत्तर परती पे जा दोना चाहते हैं हम लोग सत्त का सहारा के साथ में जाएंगे और नौ बरसों का जो काम है भारा सरकार का उसका एक इक इसाब वहां की जनता को बोलें मांगे कुछ नहीं किया कोई ऐसा काम नहीं देखता है बानारस में जो कहें कि परदान मंत्री का चीजिए आज दीश कु प्रफने के लिए टिकट नहीं का इतनी बीर है इतने सहलानी आ रहे हैं तो आज पूरे देश और दुन्या में इसकी चरिशा हो रही है तो नेचर सफारी जो बना है उसको देखने के लोग आ रहे हैं वहां पर जो गोड़ा-कटोरा बना है उसको देखने के लिए अभी परि जो बना है उसको देखने के लिए लोग आ रहे हैं जो बोध गया में बना है उसको देखने के लिए लोग आ रहे हैं एक आक्षी तो कम से कम परदान मंतरी शित में ऐसा दिखना चाहिए था कि बड़े पैमाने पर सैलानी देश और विदेश के लोग आते हैं जा करके अप लोक सभा में फुदाम हो रहा है। लोगसवा जब अस्वरच्जित है। देस का शबसी सवरच्जित सरहुब रह सकता है। छोगत्र हन्द में बंच्टूंग है Neirdope घूप अर्ड़osph wspól नहीं है. हैं यह बातों बताना चाहते हैं। यह इन सांसद है। तो आपने सुना कि स्रवन कुमार ने कहा कि अगर हमें कैमपस में रैली की अनुमती नहीं मिली तो हम अपनी रैली खेत में ही कर लेंगे इस वीडियो में यहीं तक अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना न भूले अगर आप हमारे इस वीडियो को फेस्बूक के माध्यम से देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना और वीडियो को लाइक करना न भूलें धन्यवाद